कब बनाया गया सबसे कमाल का लेजर अब्स्टिकल और हमने इस वीडियो के लिए बनाई हुई कई खतरनाथ और एक्स्ट्रीम मेज़स में से ये सिर्फ एक मेज है और इन दस लोगों में से जो भी सबसे ज्यादा देर सवाइफ करेगा वो जीतेगा धाई लाग डॉलर सब लोग मेरे पीछे आओ स्वागत है रूम नंबर वान में क्या ये किसे तरह का मजाख है नहीं आखिर हम इससे कैसे गुजरे रूल्स आसान है इन्हें बस उस पैसो के बॉक्स को चूना है पर लेजर को टच करते ही धाई लाग डॉलर हाथ से चले जाएंगे और बिलियन डॉलर का सवाल ये है कि पहले कौन जाएगा और ये हमने बनाई हुई सभी रूम्स में से सबसे आसान रूम है इसके बाद मुश्किले और बढ़ने वाली है ठीक है वो नंबर वन को हिलने के लिए जड़ा भी जगानी दे रही है ठीक है सुनो मुझे ठीक वहां पहुँचना होगा ये गेम जैसा लगता तो है लेकिन ये बहुत सीरियस है इस बॉक्स के अंदर पूरे के पूरे धाई लाग डॉलर है जो दाव पर लगे है बढ़ी हाँ बढ़ी हाँ अब आउट हो गया अब सिर्फ नोबचे हैं नहीं येस तुम कर सकते हो ठीक है हमें पहला विजेदा मिल गया दूसरा विजेदा मैं फस गया मैं कर लूँगा ये देखो क्या बात है दोस्ते तुम बाल बचे अबाड बचे अबाड बचे और बाइदर वे ये वीडियो स्पेस में होने बाला है क्योंकि लास्ट वीडियो में हमने गलती से पूरा प्लानेट उड़ा दिया था और हाँ ये सवाल पूछना बंद करो कॉंग्राइट्स पहला लेवल सवाइव करने के लिए वाव हम यहां तक आ गए लेवल वन के बाद क्या सोच रहे हो ध्यान दो टार्गेट बनाओ फिर से ध्यान दो ध्यान देना ज़रूरी है उसके बिना नहीं होगा मेरे दिमाग में बस एक छीज है ये पूरे धाई लाग डॉलर से प्रावा बक्सा तो फिर चलो आप साथो मेंसे कोई एक जीतेगा पूरे पाच लाग डॉलर चलो अगले लेवल पर चलते हैं चलो चले चलो चलो वो पैसे मेरे हैं ठीक है सब लोग महाई कटे हो जाओ ज्यादा आगे मताना यहां अखिर चल क्या रहा है ठीक है लेजर्स को शुरू किया जाए यह कुछ जादा ही है बहुत डर लग रहा है यह लेवल पूरा करने के लिए आप मेंसे सब को यह कोर्स पूरा करके उस दिवार तक जाना होगा यह रेड लेजर वाल्स आपको पिछका देंगी तो बीच में रहना होगा अगर मैं कह रहा हूं कि यह मुश्किल है तो यह करो अब चल्दी चलो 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 अब आप दाल बाल बच्छे चल्दी करो अब समझ भी नी आया शुरू हो गया मुझे लगा बस इंट्रो हो रहा है और अचानक से लॉट ने लगा कि अगले लेबल के लिए पीछे आओ अभी यहां सभी खुश लग रहे होंगे पर मुझे इने कुछ बताना भी है आप सब सवाइव नहीं कर पाएं आप मेंसे कुछ ने लेजर को टच भी किया है मैं अभी फुट्रेज लेकर आता हूँ मेरे हार्टबीट्स बढ़ रहे हैं हाँ मेरा भी सच में इस आइपड पर देखते हैं कौन-कौन अलिमिनेट हुआ है मुझे नहीं देखना ठीक है सब यहां हूँ यहां ओ गॉश तो यह है प्लेयर नंबर वान यह मैं हूँ पहले तुम्हारे शोल्डर पर लगा फिर पी समझ नहीं आता आप दुखी क्यों है अभी पांच बचे हैं पर बदकिस्मती से इनकी एक हुशी ज्यादा देर तक नहीं टिकने वाली स्वागत है अगले लेवल में यह सच में कमाल का है ना समझ नहीं आ रहे यह क्या है पता है यह समझना मुश्किल है पर यह लेवल बह प्लाटफॉर्म तक जाना होगा फिर क्रॉस बीम से आगे जाकर फिर से एक मुविंग प्लाटफॉर्म से होकर लेजर से बच कर सुरक्षत आगे कूदना होगा टाइमर शुरू किया जाए ठीक है तो कॉन पहले जाएगा यहाँ पर तीन लड़किया है तो इनमें से पहले वो पिम डगमगा रहा है मैं उससे देख सकता हूं बहुत अच्छे रेज साथ मिर्ट बचे है मैं आगे ही बढ़ रही हूँ तुम जा रही हो हाँ ओके तुम इसे कैसे करोगे मुझे नहीं पता मैं जूटनी कहूंगा वो तुम सब को ही सोचना होगा अब जाना होगा ठीक है मैं आके जा रही हूँ ठीक है प्लेयर टेन अभी दूसरे प्लाटफॉर्म पर है बालन्स बीम पर कॉन है ठीक है बस हो गया यहू गड़ पावर पूरान दवाल गॉट्स वट्स खत्म हो रहा है जल्दी करो शयाद हमें साथ में जाना चाहिए और भी चली गई दुनों साथ में जारहे है एक तमारां से तरव हुआ तँक है अब देखते हैं तुम आखेंअ हो बस चार मिनट बचकर तम्हारे पीछर हैं में ठीक हूँ थीक हो अब फ़ साड़े तीन मिनट बच़ है तर आल किस तारा है कमाल था सिर्फ प्लेयर एट बचा है जो अपना कम्पीट कर रहा है अभी भी टाइम है मेरे पास मुझे नहीं लगता वो कर पाएगा जान से तुम कर सकते हो बस पास में हो बस कुछ लेजर्स ही बचे हैं तो मैं कॉछ अब चलते हैं अगले लेवल पर जहां है जाएंट डेथ बीम्स हां सही सुना डेथ बीम्स मैंने स्पेश्चिप पर ब्यालीस ट्रिलियंड डॉलर खर्च किया है तो क्या लगा मैंस में डेथ बीम्स नहीं डालूगा स्वागत है लेवल फॉर में हम वहाँ पर देख क्या रहे हैं वो पता नहीं सकते मेरा दिल तेजी से धड़क रहा है वोईज डेथ बीम्स फायर करो ओ यह तो कमाल है ओ क्या जैसा कि आप देख सकते हैं फायर करने से पहले एक लाइट फ्लैश होगी आपका गोल आसान है किसी भी रेड लेजर को छुए बिना उस तरफ जाना है या फिर उन बड़ी सी ब्लू डेथ लेजर को टच करके खाक में बिदल जाओ मज़े करो वो जो सके नीचे गया वो जो नमबर सुख सेफ है नमबर एट भी सेफ वो मुझा दर्टी इस वुझा सथाना है कम आँ मधिख भी मधिख भी मधिख भी मधिख भी लुख जोग चलोग चलोग पोगाइव बस नंबर फॉर बचा है कि अब पर शायद उसने कर दिया यूहू वो बॉक्स मुझे डो आओ और इसे टच करो इसने तो मेरे सीने की धड़कन बढ़ा दी मुझे खुशी है कि आप चार बज गए क्योंकि असल में लेवल 6, 7, 8, 9 और 10 बहुत ही महंगी है तो उमीद है कि आप जल्दी ना हार जाए पर सच कहूं तो अगले लेवल पर कोई भी नहीं हारा तो मुझे बहुत हैरानी होगी आखिर ये सब क्या है इस जेल के अंदर आजाओ लेजर डोर को बंद करो ठीक है अभी आप कैद हैं एक बड़ी सी लेजर जेल में और अगले 10 घंटों में किसी भी एक रैंडम पॉइंट पर ये लेजर साधे तीन सेकंड्स के लिए बंद होगी और उनके फिर से जलने से पहले आपको इस पैसों के बॉक्स को चूना है पता है साधे तीन सेकंड्स कितने कम है और ये रूम कितना बड़ा है बिलकुल नहीं जिमे बिलकुल नहीं मसे करो सिर्फ साढ़े तीन सेकंड का इंतजार करने के लिए दस घंडे कौन देता है बिना सोय इंसान कितनी दे रह सकता है मैं अब तालिस घंडे बिना सोय रह चुका हूँ क्यों शायद मैं उस रात वीडियो गेम्स खेल रहा था तुम्हें लगता है हम पूरे दस घंडों तब टिक पाएंगे शायद टिक पाएंगे मैं जूट नहीं कहूंगी यह बहुत डरामना है मैं कहता हूं लेजर को छूलो समझ नहीं आ रहा है यहां चल क्या रहा है पर जल्दी पता चल जाएगा लीस इसको बंद करो प्लीस मुझे बहुत भूक लगी है क्या वो हमारे लिए खाना लाएंगे कोई खाना नहीं मिलेगा अगर वैसा किया तो दस घंडे आराम से निकल जाएंगे अगर वो कुछ द कrick बंदर जाओ ये हम तुम्हारे लिए प्राइंवी लाएं हैं थेंक्स क्याय क्या चुम पहली बार फ्राइंब ट्राइब कर रहा था एंéchए अटलो देखते हैं क्या चलो देखते हैं प्राइम का सबसे पहले सिप मुझे लेख सालिए ने तो तो तुम्हें कैसा लग यह इस बॉक्स को न छूने के लिए इतना वक्त यहां नहीं बिता सकती। पता है जितना जादा हम यहां रहेंगे उतना ही जादा हम धीरे दोड़ पाएंगे। हम तो बस गय समझ लो। दस मिनट से लेकर दस घंटे। यह किस तरह की रेंज है जीमी। तुम हमारे साथ कर क्या रहे हैं। यह बस पागलपन है। मुझे ऐसा लग रहा है कि हम लोग पिंचर में कैद है। अभी सुबह के पांच बज़े हैं और वो वहां अंदर साथ घंटों से हैं। खत्रा बढ़ रहा है। सब पैसों को दीख रहे हैं। अगर हम इस बटन को दबाते हैं तो लेजर साथे तीन सेकेंड्स के लिए बंद हो जाएंगे। तुम बटन दबा सकते हैं। क्या वो कर पाएंगे। उन सब दे किल दिया। ऐसा लगा जैसे दुनिया खतम हो गई है। ओ माइ गॉड। तुम सभी इतने चोकनने कैसे थे। सुभके पांच बजे हैं। साथ घंटे हो गया है। हमारा इरादा मजबूत है। क्यूंकि कोई भी आउट नहीं हुआ। मज़ा करना हूँ जोड़े। आज तो बहुत महनत हो गई। मेरे पीछे आओ। हमने सुचा क्या। हमने सुचा क्या। पर जब आप एक स्पेस्शिप में होते हैं। तब दिन जरूरी नहीं होते। एक विशाल स्पेस्शिप में। अंदर आजाओ। हाइड्रेशन ड्रिंक है। और इसके अंदर है सिर्फ 20 कैलरीज, नाचरली फ्लेवर्ड वो भी 10% कोकनट वॉटर के साथ। और इतने वाइटमिन्स और इलेक्ट्रोलाइट्स के साथ जो इन खिलाडियों को आगे जाने में मदद करेगा। और इनके अंदर एक सिंगल मिलिग्राम कैफीन भी नहीं है। और क्यूंकि ये कंपनी मेरे दोस्त लोगन पॉल और KSI ने बनाई है, अगर आप ये कोर्स प्राइम को हाथ में पकड़ के पुरा करते हैं, तो मैं आपको दूँगा 10,000 डॉलर। हर खिलाडी को प्राइम की बोतल पकड़नी होगी, और इन लेजर्स से बचते हुए एक प्लाटफॉर्म से दूसरे प्लाटफॉर्म तत कूत कर जाना होगा। ये लेजर्स हर 30 सेकंड में थोड़ी देर के लिए जाएंगी। तो आसान रास्ता लेकर खत्रा उठाने के लिए मैं इनका स्वागत करता हूँ। या ये कूत कर जा सकते हैं। दिल जोरो से देख रहा है। क्या मैं जाओ। हाँ, तुम जाओ। हाँ, हाँ, जाओ। तु जा सकते हो। बढ़िया रेन। ये बहुत डरावना है। अगर मैं हट जाओ तो तुम कूद पाओगी। इसके कूदने के बाद मैं कूदूंगी। ठीक है, देखते हैं। मैं बच गया, मैं बच गया। हम फ्लोर इस्तिमाल कर सकते हैं। उसे आते हुए मैंने देखा था। बहुत स्मार्ट है। ओके, मेरी आपीट्स बढ़ रही है। बढ़िया, उसने कर लिया, सब ठीक है। ओ, क्या बात है। तुम बाल-बाल बचे। तुमने लेजर कुछ हुआ है, मुझे पता है। हाँ, पर हम प्राइम के लिए तुम्हें दस हजार देंगे। वादा करता हूँ। ओ, नहीं, I'm sorry। मुझे बहुत दुख हो रहा है, पर क्या कम हूँ। जाते हुए अपना दस हजार का केस लेके जाना। प्राइम को पीने के बाद दुख कम हो गया। शायद ये मदद करें। जल्दी मिलते हैं। ठैंक्स जिम्मी। कोई बात नहीं, आने के लिए ठैंक्स। या, हमें ग्रेट डेट। माफ करना। माफ करना। मैं पागल हो रहा हूँ। और अब तीन बचे हैं। नमबर फू तयार नहीं है। मगर फिर भी जाने की सोच रहा है। तुम ठीक हो। तुम बज गए। अब तुमें कैसा लग रहा है। बहतर। अब आगे मैं जाओंगी। अब कोई खेल में खेलना। उसके लिए तो संभल कर खेलना। वू। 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 उसने कर दिया। मैं रास्ते से हट जाता। ठीक है। यह हमारा पहला विजेता। वू। तो उसके पैरों को देखो। अब सिधे आगे की ओन। लेजर इसे छूने ही वाला था। मैं तो गिरने ही वाला था। मेरे पैसो को मत चुमो। मेरे पैसो को क्यों चुम रहे। आखरी प्लेयर बचा है। बहुत प्रशर है। ओके। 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 हमारे पास तीन मिजेता है। यहू। यह अगले तीन लेवल्स तैय करेंगे कि पूरे थाई लाख डॉलर लेकर घर कौन जाएगा। स्वागत है लेवल सेवन में। आपके पास दो आप्शन्स हैं। आप खुद को आउट करके एक टेसला जीत सकते हो। या धाई लाग डॉलर जीतने का मौका पाने के लिए खेलते रह सकते हो। तो आप क्या चुनोगे। वहां पर करीब करोडो लेजर्स हैं। क्या तुम उनसे गुजर पाओगे। बस आउट हो जाओ और टेसला को लेजा। एक तरफ है गैरेंटीड चालीस हजार और दूसरी तरफ धाई लाग जीतने का मौका। जीमी, पर इन लेजर्स से गुजरने का रास्ता तो है। बिल्कुल, नोलन, हमें परिशान मत करो। यह सच में बहुत कमफरटेबल है। मुझे यही कार चाहिए थी। वो पैसे मेरे है। मैं लूँगा। त्रीक है। उस तठान लिया। जाओ अपनी कार्स लो लेडीस, वो पैसे बस मेरे है। अगर आप मेंसे एक भी इन कार्स को नहीं चुनेगा तो कमनाल है। मुझे वो नहीं चाहिए, मुझे रूम टेन में जाना है। यह एक बहुत बड़ा फैसला है। अगर तुमने इसे नहीं चुना तो यह मौका फिर से नहीं आएगा। हाँ, जानती हूँ। अगर तुम टेसला चुनती हो तो इसे अभी ले जा सकती हो। हुम। हो सकता है कि वहां जाकर खाली आत लोटना पड़े। तुम्हें पैसे नहीं चाहिए। हाँ। गाड़ी नहीं चाहिए। ज़र आए ने देखो तो। वाइव, फोर, थ्री, तू। तुम यह गाड़ी घर ले जा सकती हो। वाण। गाड़ी लेकर चली जाओ। फैसला करो। हाँ, मुझे पता है, तुम मुझे नफरत करोगे। जल्दी, एक प्री, कार या वो पैसे जीतने का मौका। या भी, पैसों को चुरूंगी। तो पैसला हो गया। पैसा मौका कभी नहीं मिलेगा। तो जाओ नीचे, खेल शुरू करते हैं। विश्वास नहीं होता किसेने टेसला को नहीं चुना। अब चलो भी रहें, बहुत इंतिजार होगे। नहीं। मैं ठीक हूँ, देखो, बस मैरी एक कमर कही टकराना जाए। डूट जगा बहुत कम है। हाँ, सच में कम है। दो रास्ते हैं, और एक डेड़ेंड है। शाद वो डेड़ेंड के और जा रही है। ओ माइग। तुम लिटरली एक मिलिमीटर पासर। वो सिकुड कर धाई लाग तक जाना चाहती है। धाई लाग तक जाने के मौके तक। चलो तुम कर लोगी। लगभग हो ही गया। मैं तुम्हें देख सकता हूं और हमारे बीच कोई लेजर नहीं है। चल्दी करो लोगा। बढ़िया। तो पहला विजेता मिल गया। मैं आ गई, मैं आ गई। अगर यह दोनों लेजर चूते हैं तो तो तुम जीती। अगर यहां से नहीं गुजर पाई तो कहीं मैं काप नहीं न अलग जाना आँजे। वाँ, क्या बात है। ठीक है, और एक। सब लोगा बस नंबर फोर पर ध्यान दो। यह सबसे मुश्किल पाट है क्योंकि यह बहुत ही नैरो है। ओ, पैर पर ध्यान दो। और उपर से कूट जाओं, ऐसा कर सकता हूँ। तुम्हें इजाज़त है। तुम उपर से कूट कर जा सकते ह। अगर उसने यह दिवार भान ली तो यह लेवल जीत जाएगा। तुम्हें लगता है किनारे से चलकर फिर से कूट कर जाना ज्यादा असान होगा। तुम दोनों को लगा कि यह टच कर लेगा अब इनके चेहरे देखो गुस्से में है अब वो किनारे से चल रहा है अब उसे वापस भी कुदना होगा डूड़ ये वहां से कुछ जादा ही उचा है हमने ऐसा सोच कि यह सेट नहीं बनाया था वो लिटरली गेम को बदल रहा है और हमारे सेट को भी ये दीवारे इतनी मजबूत नहीं है क्योंकि हमने ऐसा कुछ नहीं सोचा था अगर तुम गिरे तो तुम आउट हो तुम जानते हो ना ये बस कमाल है अभी अभी ये सब क्या हुआ बस अगली रूम में चलते हैं उसके लिए मेरे पीछे आना होगा मै किसी ने सोच जटता आ अखेर में हम तीन बचेंगे मेरे ले तुम दो नों ही ख़तरा हो दोनों एक जैसे ही हो मेरी परफ्छाही जैसे दोनों ख़तर्नाखों जब तक सबसे आगे हूँ, तब तक जीत सकती हूँ. सच में, मैं किसी के पीछे नहीं जा सकती. मैं खुद पे भरुसा रखके आगे जाओंगे. और मैं नहीं हरूंगे. सच कहूँ तो मुझे कुछ नहीं पता कि आगे क्या होने वाला है. मैं बस अगली लेवल पे जाना चाहती हूँ. चलो, अगली रूम में चले. कई सारी लेजर में इसको बनाना बहुत मुश्किल है. तो अगली वाली में मैंने मेरे दोस्तों की भी मदद ली थी. वल्कॉम. हाइ. कैसे हो, गाइस? हाइ. हाइ. इस लेवल में लगे हुए हैं बस तीन लेजर्स. मैंने सभी बॉइस को एक-एक लेजर रखने को कहा. और वो ही तीन लेजर्स इस लेवल में होंगे. नोलन की लेजर्स शुरू करो. मैं इसे कहता हूँ, अप और डाउं. ये तनी मुश्किल नहीं है. मैं इसे बेकार कहता हूँ. तरीक की लेजर्स शुरू करो. मैं इसे कहता हूँ, साइट तू साइट. एकदम क्रियेटर्व. अब ये कितनी मुश्किल लग रही है. ये बहुत ही मुश्किल है. ये बहुत मुश्किल है. अब काल की लेजर्स शुरू करो. कोई प्रेशर नहीं गाईज, उसने बताया भी नहीं कि वो जा रहा है, वो तो बस बस चला गया, ये क्या हुआ, बलके जपकते ही वो पैसे के पास पहुंच गया, बता है मैं बिल्कुल चुप था और मुझे वहाँ ध्यान लगाना था, और सब कुछ भूल कर रास्ता देख अब बस सब तुम पर है, अब सिर्फ तुम खड़ी हो, प्लेयर नंबर फोर और पाच लाग डॉलर के बीच, अगर तुम आउट हुई, तो वो जीच जाएगा, मैं ये, मुझे समझ नहीं आ रहा है, सब को दिखा दो कि तुम पैसों के लिए क्या कर सकती हो, मुझे, लेजर, नोलन की लेजर, या टरीक की लेजर, वो चली गई, वो हटबड़ी में है, ओके रेड लेजर, उसने कर दिया, उसने कमाल कर दिया, जितनी आसानी से वो पार कर पाया, इसे ये पार करने में उतनी ही मुश्किल हुई, क्या मुझे लेजर ने टच गिया, तुम ने किसी लेजर को नहीं जुआ तुम बच गई आखिर ऐसा कैसे हो सकता है अब वक्त है हमारे नाइन्थ लेवल में जाने का सिर्फ तुम दोनों में से एक ही आखिरी लेवल को पूरा कर पाएगा बेसिकली उस लेवल में किसी एक को तो हारना ही होगा ठीक है तो मैं वही मलता हूँ क्या हमें लड़ना होगा लेजर टैक्स मैं चांस पर एक बीम गिराने वाला हूँ वैसा करने की कोई वज़ह तो नहीं है पर मुझे करना था चलिए देखते हैं ठाई लाग डॉलर कौन जीटता है मैं नर्वस हूँ हां ये एक मेंटल चैलेंज है इस पर काबू करना होगा अभी सुबा के पांच बज़ रहे पर मैं यहां तक आया हूँ पूरे वक्त कॉन्फिडेंट रहा हूँ मेरा वादा है मैं तयार है इस वक्त अभी पांच बज़े हैं येस मैं नहीं जानती है मैं नहीं जानती मैं थक गई हूँ पर मुझे ये कंपलीट करना ही होगा और मुझे लोगों को दिखाना है कि मैं कर सकती हूँ काश वो दोनों जीत जाए पर ऐसा तो हो नहीं सकता वो दोनों जीत के लायक है बस सस्पेंस आड करने के लिए हमने इन्हें कुछ घंटे इंतिजार करवाया बोर हो रहा है सही कहां मुझे इस सनफरत है इंतिजार से और भी नर्वस हो रही है ओ माई कॉश यकीन ही होता तुम दोनों ने टेसला को मना कर दिया ये टॉप थ्री है ऐसे कैसे एक रूम ही तो बचा था इनाम या खाली हाथ तुम्हें क्या लगता है ये जीतने के तुम्हारे कितने चांसे हैं 100% चांसे हैं सच में हाँ पूरा विश्वास है ये पूरा कॉन्फिडेंट है मैं सोच रही हूँ काश मैं जीत जाओ मुझे सच में जीतने की उम्मीद है तुम्हें से कोई कुछ भी कहना चाहेगा ऐसा कुछ नहीं मैं थोड़ा ध्यान लगा रहा हूँ हाथ मिलाते हैं अब हम दुश्मन है स्वागत है हमारे फाइनल लेवल में इस फाइनल लेवल में हमने पहले की सभी मेजिस को एक साथ जोड दिया है प्लेयर नमबर सिक्स अंदर आओ ओ गॉड़ बस एक सेकंड वहीं पर रुको प्लेयर नमबर फोर अंदर आओ अब यह सब क्या है ठीक है क्योंकि सिर्फ तुम दोनों ही बचे हो तो यह लेवल थोड़ा अलग है या तो पहले बॉक्स को टच करो और आसानी से जीत जाओ या फिर तुम्हारा अपोनेंट तुमसे पहले लेजर को टच करेगा और फिर हार जाएगा और तुम आसानी से जीत जाओगे नंबर फोर क्या बात तुम्हारे समझ आई हाँ अची तरह से नंबर सिक्स क्या तुम समझ गई हाँ समझ गई मैं तुम दोनों को इस स्ट्रटीजिक डिसिजिजिन को लेने के लिए तीस सेकेंड देता हूँ यह आखरी फैसले की गड़ी है मुझे यह जीतना ही है डूड मेरा दिल अभी डूड वो अभी बहुत निर्वस लग रहा है वाँ दौड कर गे तो लेजर टच कर सकती है मैं होता तो खड़ा रहता और यही करना सही होगा मुझे फूर्ति से जाना होगा जितना तेज हो सके उतना दस सेकेंड बचे है हां कुछ भी करके मुझे जाना होगा मैं दौडने वाली उसके हारने का इंतजार नहीं करने वाली मैं आगे जाओ जल्दी कह दो जीनी जाने दो मुझे जाने दो मैं इंतजार नहीं करोगी द्री, टू, वान, शुरू करो. ठीक है, जसा कि मुझे लगा था, ब्लेक आगे जा रहा है, वो बहुत आगे है. ओके, ठीक है, दोनों जा रहे हैं, अब तक कोई आउट नहीं हुआ है. वो क्या बात है वो ब्लीक बहुत आगे है ओके यह आउट हुआ तो वो जीट जाएगी उसने लेजर को टच किया क्या वो इसने लेजर को टच किया नहीं सच में लेजर को बंद करो अब कोई फरक नहीं पड़ता इसे टक्कर मत बारो एक तुम ठीक हो ना खुद को चोट मत पहुचाओ यह सच में कमाल हो गया और जाहर है बलेक तुम्हें मिलेगा यह सेकंड प्लेस प्राइस और पूरे दस हजार डॉलर क्यूंकि यह प्राइम के कोर्स में भी दस हजार जीता था पता है यह धाई लाग आपको दस हजार त्यु नहीं है पर यह रहे और दस हजाए ठैंक्स मिस्टर जीद्वीडे किया चाठतीOY मैं इसे थी दोटीवीडियो कर दो या फिर सीधा तुमारे बैंक में फिर ट्रांसफार करदो मैं चाहती हो तुम इसे क्यूब में भी बेज दो और अगर तुम्हे